एक बैग है, इसमें कुछ सामान रखा है। जब भी आप इस बैग को किसी भी डायरेक्शन में मूव कराएंगे, पॉजिटिव वे यानी अप, अप, अपवर्ड में या फिर डाउन, डाउनवर्ड में, तो इसके अंदर का जितना सामान होगा वो भी उसी डायरेक्शन में मूव करेगा। बिल्कुल ऐसा ही जब भी हम किसी कंपनी को समझने की कोशिश करते हैं, हमें सबसे पहले इंडस्ट्री को समझना चाहिए। Industry just like a bag, जिस भी डायरेक्शन में इंडस्ट्री जाएगी, पॉजिटिव या फिर नेगेटिव, उसी डायरेक्शन में उसके कंपनी, उस कुछ उस इंडस्ट्री के कंपनीज भी जाएंगे। अगर इंडस्ट्री पॉजिटिव कर रही है, सारी चीज़ें फेवरेबल हैं, गवर्नमेंट का सपोर्ट बना हुआ है, कंडीशन ठीक बनी हुई है, तो उस इंडस्ट्री का कोई वीक प्लेयर भी होगा वो भी अच्छा काम कर जाएगा। और अगर कोई स्ट्रॉन्ग प्लेयर है वो तो अच्छा काम करेगा ही, इसीलिए वो स्ट्रॉन्ग है। तो ऐसे में हम तो इस वीडियो में बात करेंगे Prince Pipe के ऊपर। हम जानते हैं कंपनी अच्छी है, प्लस हम समझने की कोशिश करें कितनी अच्छी है, क्या रिसेंट में डेवलपमेंट चल रहा है और आगे चार्ट पर क्या हो सकता है। साथ ही में हम सबसे पहले ये समझते हैं कि इंडस्ट्री के हिसाब से ग्रो कर रही है, क्यों Prince Pipe या Prince Pipe जैसी कंपनीज के, एस्ट्रल पाइप, सुप्रीम इंडस्ट्री या फिर एक्सेट्रा, ये जितनी प्लास्टिक कंपनीज है इन्हें ग्रो करना चाहिए। सबसे पहले हम समझते हैं इंडस्ट्री की ग्रोथ, वो कौन से ड्राइवर हैं। आप इस चीज़ को समझिए कि इंडिया अभी भी अंडर डेवलपिंग कंपनी है, एक डेवलप कंट्री में नहीं आता। अभी भी बहुत छोटे-छोटे इशू ऐसे हैं जो बहुत बड़े तादाद में अब रिजॉल्व होना बचा हुआ। छोटे इशू हैं जैसे कि पानी हो गया, स्वच्छ भारत हो गया, या फिर एक नॉर्मल हम नॉर्मल कई सारे इश्यूज हमारे पास हैं। तो हम समझने की कोशिश करते हैं एक parameter, 75% of household do not have drinking water. तो जो 75% जो हाउस होल्ड है अभी इनके पास ड्रिंकिंग वाटर नहीं है, इस चीज़ को आप समझिए। तो ऐसे में किसकी ज़रूरत पड़ेगी जब भी एक चीज़ फुलफिल होगा, ये हमें और आपको आज पता नहीं है। गवर्नमेंट कब तक किस चीज़ को पूरा करेगी वो तो टाइम बताएगा, लेकिन जब भी ज़रूरत पड़ेगी Prince Pipe की नहीं, कोई भी इन जैसी कंपनी की ज़रूरत पड़ने वाले। तो एक पैरामीटर यह है। दूसरा बात करें, 85% of household do not have access to piped water. अब इनके पास पाइप वाटर नहीं है 85%। हो सकता है कहीं से लाते हो, मंगवाते हो, लेकिन क्या पाइप वाटर का सिस्टम नहीं है। तो ऐसे में अगेन इन कंपनी की ज़रूरत पड़ने वाले। अब ये सुन देखिए, 2030 तक 40% of population, population will have no access to drinking water. तो 2030 तक भी ये आंकड़ा चेंज नहीं होने वाला है, कम हो सकता है, लेकिन आप इस चीज़ को समझिए अभी भी जब भी ये, ये गैप फिल होगा इन कंपनीज की ज़रूरत पड़ने वाली है। इसके बाद अगर हम बात करें sixty, six hundred million Indian face high, high to extreme stress, किस चीज़ के लिए? Over water. आप देखते हैं लड़ाई मार झगड़ा, कभी पानी नहीं है, कभी प्रॉब्लम है, 10 चीज़ें होती है। अगर हम छोटे से लेवल से देखें, एक गली में पानी नहीं है तो कितनी लंबी लाइन लग जाती है। वहाँ से लेकर हर चीज़ को आंकड़ा जब जुड़ता है, जब गवर्नमेंट के पास पहुँचता है, तो ये 60 मिलियन लोग ऐसे हैं जो फेस करते हैं, जिनके वजह से वाटर प्रॉब्लम और जिसके वजह से इनको होता है स्ट्रेस।
आगे सुनिए, 6% of Indian GDP will be lost, lost हो जाएगी बिकॉज ऑफ वाटर क्राइसिस। तो ये भी एक चीज़ है आने वाले टाइम। और वैसे भी वाटर एक नेक्स्ट लेवल का होने वाला है कमिंग ईयर्स में, क्योंकि वाटर की कमी तो डे पर डे हो ही रहा है। कई सारे रीज़न हैं जो बहुत कॉमन है, हम सभी जानते हैं। अगर हम उसके बाद बात करें, उसके बाद गवर्नमेंट का सपोर्ट क्या-क्या बना हुआ है, स्वच्छ भारत अभियान बना हुआ है एक चीज़, दूसरा गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव, दूसरा है अमृत, अमृत बना हुआ है। तो इसमें भी इन जैसी कंपनीज़ के लिए कि कंपनीज़ के ऊपर फोकस किया जाता है, इस इंडस्ट्री पर फोकस किया जाता है, एक अलग सा बजट दिया जाता है। वहीं बात करें स्मार्ट सिटी मिशन, तो जितने भी ये गवर्नमेंट के फोकस बना हुआ है, तो ऐसे में इंफ्रा डेवलपमेंट के ऊपर फोकस बना हुआ है, तो इन कंपनीज़ की ज़रूरत पड़ने वाली है। फिर चाहे हम डोमेस्टिक लेवल की बात करें या हम इंडस्ट्रियल लेवल की बात करें, इन जैसी कंपनीज़ की ज़रूरत पड़ने वाली है। यहाँ से हम इंडस्ट्री का ग्रोथ अभी भी काफ़ी अच्छा दिखाई पड़ रहा है। अब इंडस्ट्री ग्रो करेगी, अब आप इसको समझिए ज़रा Prince Pipe के ऊपर, यहाँ तक तो हमें समझ गया। Prince Pipe, the company was incorporated as Prince Pipe and Fitting Private Limited. इस तरह से ये कंपनी शुरुआत हुई थी, जो जब हम कंपनी को, किसी भी कंपनी को रजिस्टर करते हैं तो इस तरह से। एंड उसके बाद ये कंपनी आज की नहीं है, नवंबर 13 1987 में कंपनी एट मुंबई में ये कंपनी फॉर्म हुई थी, तब से कंपनी काम कर रही है। एंड हाल फिलहाल की अगर हम बात करें 2019 के आखिरी में रफली, रफली नवंबर दिसंबर के बीच में, अक्टूबर नवंबर दिसंबर के बीच में इस कंपनी का आईपीओ आया था नव 2019 के बाद, और अभी तक कंपनी काम कर रही है, लिस्ट अभी हुई है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं, the company is recognised as a one of the leading polymer pipes and fitting manufacturing in India. तो ये है कंपनी के main term in terms of distributor. तो यहाँ से कंपनी का काम क्या है आप समझ गए, पॉलीमर पाइप्स एंड ये फिटिंग भी है, मैन्युफैक्चर भी करती है, ये सारा काम है। उसके बाद अगर हम बात करें it market, it market its product under two brand. अब इनके जितने भी प्रोडक्ट हैं वो दो ब्रांड के अंदर मार्केट में चल रहे हैं एज ऑफ नाउ। एक है Prince Pipe, Prince piping system और दूसरा है ट्यूब्रॉस। ये है इनके दो ब्रांड। और वहीं अगर बात करें due to companies comprehensive product range, it is it is positioned as end to end polymer piping. तो कुल मिला के एक स-, एक समझाने की कोशिश करें, ये जो सोल्यूशन देते हैं कोई ऐसा नहीं कि छोटी थोड़ी सी सोल्यूशन दे दी, end to end, end to end solution देने की कोशिश करते हैं अपने फील्ड में। साथ ही में अगर हम बात करें it products are use for various application, like किसी एक सिम, किसी एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री में यूज़ नहीं होती या फिर किसी एक काम के लिए, हर एक इंडस्ट्री हर एक काम के लिए यूज़ होते हैं इनके प्रोडक्ट या फिर इनकी प्रोडक्ट वैरायटी, वैरायटी इतनी है। जैसे प्लम्बिंग की बात करें, इरिगेशन की बात करें, soil, waste and rain water management, हर जगह इनकी कंपनी के इनके प्रोडक्ट यूज़ होते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें its product range meet the requirement of both rural and urban, दोनों मार्केट के, क्योंकि रूरल की रिक्वायरमेंट अलग होती है एंड अर्बन की अलग होती है, तो दोनों टाइप की कंपनी काम ये प्रोडक्ट बनाती है सो that, सो that, uh, सारी रिक्वायरमेंट फुलफिल हो सके। ना क्विकली इसको समझ लेते हैं, उसके बाद इंपॉर्टेंट इश्यूज के ऊपर चलेंगे। कंपनी जो फॉर्म हुई थी 1987 में फॉर्म हुई थी, हम समझ गए। उसके बाद जो इसके ग्यारह, इलेवन इसके वेयर हाउसेस हैं, वहीं अगर हम बात करें इसके चैनल पार्टनर, जिसे हम चैनल बोलते हैं, चैनल पार्टनर, वो है 1500 प्लस है।
क्रिसिल की रेटिंग की बात करें ए पॉजिटिव है तो उनका आउटलुक जो एज ऑफ नाउ बन रहा है पॉजिटिव है। लॉन्ग टर्म डेट इस कंपनी फ्री, मतलब एक long term debt free company है, again this is positive. Employ की बात करें 1700 प्लस इसके एम्प्लॉय है। मार्केट कैप आप यहाँ देख पाएंगे 7896 के आसपास। पैट की बात करें profit after tax according to F I twenty one two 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 triple two C R के आसपास। तो कुल मिलाकर नंबर एज ऑफ नाउ दिखाई पड़ रहे हैं। अब ये अच्छे हैं नहीं है, जब हम इनको कंपेयर करेंगे सामने आ जाएंगे। अगर हम बात करें इसके प्रोडक्ट बास्केट की, इसके जो कैटेगरी है प्लम्बिंग सॉल्यूशन, उसके अंदर आपके प्रोडक्ट देख सकते हैं। सेकंड जो कैटेगरी है उसमें आप देख सकते हो जो जितने भी ड्रेनेज पोर्टफोलियो के रिगार्डिंग है इसके, एंड उसके थर्ड जो है इरीगेशन सॉल्यूशन। तो आप यहाँ पे चीज़ों को देख सकते हैं इनके प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को। नेक्स्ट अगर हम बात करें इनके फुटप्रिंट कैसे हैं, यानी ओवरऑल इंडिया की बात करें नॉर्थ वेस्ट साउथ ईस्ट हर जगह इनकी प्रेजेंस है अलग अलग वे में। कहीं इनके कॉर्पोरेट ऑफिस है, कहीं ब्रांच ऑफिस, कहीं मैन्युफैक्चरिंग यूनिट या फिर कहीं वेयर हाउस, चैनल पार्टनर, हर जगह इनकी प्रेजेंस किसी न किसी फॉर्म में बनी हुई है। नेक्स्ट अगर हम बात करें इनके रिटर्न कैसे रहे, जैसे कि हमने बोला कंपनी जो लिस्ट हुई थी 19 के एंड में हुई थी, अक्टूबर से लेकर नवंबर दिसंबर के बीच में। तीन मंथ के रिटर्न की बात करें माइनस टू के आसपास, और उसमें से डेढ़ परसेंट तो या फिर उससे ज़्यादा आज के दिन, जिस तरह से मार्केट में आज के दिन थोड़ा सा प्रेशर रहा। बात करें सिक्स मंथ में sixty nine percent, again this is good, एक साल के वन एटी एट ग्रेट, और वहीं बात करें मैक्सिमम, तो कुल मिलाकर कंपनी ने काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए हैं शॉर्ट रन में भी लॉन्ग रन में भी। बहुत ज़्यादा टाइम हुआ नहीं है पाँच साल, पर उसके बाद भी आप इसे काफ़ी अच्छा कह सकते हो। इन नंबर्स को कौन ड्राइव कर रहा है उन्हें फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। ये है आपके सामने नंबर इसके F I Q F I quarter one के। तो उसमें रेवेन्यू किस तरह से पिछले साल से इस साल के रेवेन्यू की बात करें, उसमें हमें रेवेन्यू नाइन परसेंट की जंप दिखाई पड़ी थी, दिखाई पड़ा था this one, again this is good. साथ ही में अगर सेल्स के वॉल्यूम की बात करें उसमें हमें डिक्लाइन दिखाई पड़ा था ट्वेंटी सिक्स का। सेल्स क्या हुआ था, जब जिस फील्ड में काम करते डेफिनेटली इंफ्रा से रिलेटेड चीज़ें हैं या फिर इन जहाँ भी ये भी कुछ उसी फील्ड को बिलोंग करता है, तो ऐसे में जब कोविड की वजह से कंप्लीटली लॉकडाउन झेल रहा था देश, कहीं भी काम हो नहीं रहा था, तो इनके ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ा था आपके सामने। एबिटा की बात करें उसमें अब कुछ अप है, एंड उसका पैट की बात करें उसमें भी हमें चीज़ें बढ़ते हुए दिखाई पड़ रही है एक साल में, quarter one to quarter one. अब क्वार्टर टू के रिजल्ट के ऊपर फोकस करेंगे जब नंबर आएंगे। एज ऑफ नाउ ये नंबर अच्छे दिखाई पड़ रहे हैं। फोकस करते हैं ईयरली पे, बीस और इक्कीस में आप यहाँ देखिए, बीस और इक्कीस में सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हो जाती है। कई बार क्या होता है कि क्वार्टरली बेसिस पे कोई कंपनी अच्छा कर लेती है या फिर नहीं कर पाती कुछ रीज़न की वजह से, लेकिन कंपनी का जो एक्चुअल परफॉर्मेंस समझ में आता है वो आता है लॉन्ग रन में। बीस से इक्कीस के बीच में रेवेन्यू ट्वेंटी सेवन परसेंट अप, वहीं बात करें sales volume four percent up, EBITDA की बात करें फिफ्टी एट एंड पैट की बात करें नाइन्टी सेवन, यानी कहीं पर भी हमें वीकनेस दिखाई नहीं पड़ रही है। This is again good sign for us. Focus करें इसके कुछ जितने भी इंपॉर्टेंट रेशियोज हैं यहाँ पे आप ये ये स्लाइड आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे फोकस रखने की ज़रूरत है। यहाँ पे हमारे कंपनी के बारे में जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ हैं वो हमारे लिए क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें, ये जितने भी डेटा है 17 से लेकर 21 तक, एक साल में कोविड आ गया, इससे पहले तो नहीं आया होगा, और एक साल में रिकवरी होगी, इससे आगे पीछे, तो इसलिए जितने भी प्रोज एंड कॉन्स हो सकते हैं लॉन्ग रन में हमें सारी चीज़ें समझ में आ जाती है। नेट रेवेन्यू फ्रॉम प्रोडक्ट्स आप यहाँ देख सकते हैं 17 से लेकर 21 तक चीज़ें आपको अपट्रेंड में बनी हुई दिखाई पड़ रही है। This is good. साथ ही में बात करें इबिटा एंड इबिटा मार्जिन की बात करें, 17, 18, 19 में तक ये फ्लैट थे और 20 से जो अप होना शुरू हुए आपके सामने। पैट एंड पैट मार्जिन की कुछ वैसे ही कहानी यहाँ भी है, यहाँ तक कुछ फ्लैट और उसके बाद सीधा अप। बात करें उसका नेट डेट, नेट डेट या फिर नेटवर्थ की बात करें, आप यहाँ चीज़ें देख सकते हैं जो लाल निशान में है, ये लाल निशान, ये सारे लाल वाले बार, ये है इसका डेट। तो डेट किस तरह से रह गया, एफ वाई ट्वेंटी वन की बात करें, ज़रा डेट कहाँ गया, ज़रा फोकस तो कीजिए, बिल्कुल जीरो हो चुका है। So this is good for us कि कंपनी ने अपना डेट काफ़ी कम कर दिया। एंड नेटवर्थ की बात करें, नेटवर्थ भी बढ़ चुका है, तो ये ऐसा ही तो हमें चाहिए होता है, इसलिए ये गुड हो गया हमारे लिए, एक और, एक और पॉजिटिव पॉइंट हमारे खाते में जुड़ चुका है। उसके बाद अगर हम बात करें इसके जो फिक्स एसेट टर्नओवर रेशियो है वो आप देख सकते हैं, एंड जो इंपॉर्टेंट रेशियो है R O E and R O C, यहाँ पे आपको थोड़ा सा कंफ्यूजिंग दिखाई पड़ रहा है, हम इसको आगे सेपरेटली कवर करने की कोशिश करेंगे, बट एज ऑफ नाउ जो यहाँ पे दिखाई पड़ रहे हैं काफ़ी अच्छे दिखाई पड़ रहे हैं। नेक्स्ट फोकस करते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर। आप यहाँ देख पाएंगे प्रमोटर के पास था सितंबर में 63%, अभी कितने 63.25, तो उन्होंने तो हाथ लगाया नहीं है, मेजॉरिटी उन्हीं के पास है, कंपनी के प्रमोटर को अपनी कंपनी के ऊपर भरोसा है अच्छे से, इसलिए मेजॉरिटी उन्हीं के पास है। हम इसे पॉजिटिव इसलिए भी बोल सकते हैं, वो ज़्यादा मेहनत करेंगे। साथ ही में बात करें एफ आई एस की, 0.83 था उनका सितंबर में और अभी हो चुका है तीन, तीन प्लस थ्री पॉइंट जीरो फाइव। किसने खरीदा है इस बीच में धीरे धीरे आप यहाँ देख सकते हो, और खरीदे कब, मार्च के बाद से खरीदना शुरू हुआ है। डी आई एस की बात करें 17.48 था, अच्छी खासी होल्डिंग है, अभी कितने 12.46। बीच में इन्होंने कुछ होल्डिंग को अपना कम किया है, इन्होंने बहुत नीचे के लेवल पर खरीदा होगा मार्च में, और उसके बाद अभी भी जो होल्डिंग है उन्होंने थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग की होगी, आई एम वेरी श्योर। अगर हम इसके प्रीवियस डेटा को देखेंगे तब चीज़ें समझ में आ जाएंगी। पब्लिक की बात करें 18 प्लस है और अभी है 21 के आसपास, यानी पिछले चार क्वार्टर में, चार क्वार्टर में पब्लिक का इंटरेस्ट इस कंपनी के ऊपर बढ़ा है, तो आप ये चीज़ को देख पाएंगे। बात करें F I S and D I S का म्यूचुअल फंड कौन से हैं, म्यूचुअल फंड के भी इन्वेस्टमेंट है। सबसे पहला जो फंड है मेरा asset great consumer fund direct growth, I am sure आपने इस कंपनी का नाम सुना होगा, उनकी इन्वेस्टमेंट है। और दूसरी बात करें उसके बाद B O I XR tax advantage direct growth, उसके बाद है Aditya Birla Sun Life India Gen Next direct fund growth and उसका Invesco India small cap fund direct growth. ये वो चार फंड है, टॉप के चार है। इसके अलावा भी और कुछ फंड हैं, जब आप अपनी रिसर्च करेंगे आपको कुछ और नाम भी दिखाई पड़ सकते हैं।
बात करें इसके बाद सेल्स किस ग्रो की सेल्स एंड प्रॉफिट की ग्रोथ परसेंटेज क्या है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। आप इस चीज़ को देख पाएंगे पाँच साल में, तीन साल में, एक साल में, जो आपको ग्रीन लाइन दिखाई पड़ रही है ये है इसकी सेल्स की ग्रोथ। एक minute, this one is sales और दिस वन इज़ प्रॉफिट। तो अगर हम सेल्स के ऊपर बात करें तो पाँच साल में पंद्रह परसेंट, फिर उसके बाद तीन साल में सिक्सटीन और एक साल में सेवन, ट्वेंटी सेवन। तो ये चीज़ें आपको इंप्रूव होते हुए दिखाई पड़ रही हैं। This is good for us. वहीं अगर आप बात करें इसका प्रॉफिट ग्रोथ, पाँच साल में फोर्टी एट, फोर्टी फाइव, अगेन ये अपने आप में बहुत अच्छे हैं, लेकिन इस बार आप देखिए नाइन्टी वन। तो चीज़ है आप में आपको सुपर इंप्रूवमेंट होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें इसके आर ओ ई और आर ओ सी के ऊपर, यहाँ पर भी आप ज़रा फोकस कीजिए, जो आपको ग्रीन लाइन दिखाई पड़ रही है इसके आर ओ ई। आर ओ ई पहले अगर हम बात करें पच्चीस था, फिर बात करें पाँच साल के बाद तीन साल में बाईस हुआ एंड उसके बाद वापस चौबीस हो चुका है। तो ये वापस से रिकवर होना शुरू हो चुका है और अभी भी काफ़ी अच्छा है, ऐसी वैसे कंपनी से काफ़ी अच्छा है। बात करें इसके आर ओ सी की, वो भी कुछ वैसी है twenty three, twenty four and twenty nine. तो इस करंट एक साल की बात करें ट्वेंटी नाइन के आसपास। अगेन जितने भी इसके रेशियोज़ हैं, डेट है या फिर हमने देखा डेट भी ज़ीरो हो चुका है, रेशियोज़ भी अच्छे हैं, सेल्स ग्रोथ अच्छा है, प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा है, इंडस्ट्री में ग्रोथ है, और क्या चाहिए। एज ऑफ नाउ अगर हम सुने एनालिस्ट के जो मार्केट में जानकार हैं, एज ऑफ नाउ 71% बाई की रेटिंग दे रहे हैं और सेल की दे रहे हैं ज़ीरो, होल्ड की 29। तो आपको अच्छे से अपनी रिसर्च करनी है। कभी भी एनालिस्ट के बेसिस पर आपको इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, ना ही कोई वीडियो हमारा ही नहीं, हम जैसे जितने भी यूट्यूब पे लोग जो एजुकेशन या लर्निंग के हिसाब से कुछ भी शेयर करते हैं, आपको किसी के बातों पे कभी भी कोई ट्रेड नहीं लेना होता है, क्योंकि फाइनल डिसीजन आपका होना चाहिए, फिर चाहे आप खुद से रिसर्च हो या फिर आपके एडवाइज़र से पूछ के या फिर आप जिनसे कंसल्ट करते हैं। उसके बाद बात करते हैं इन सबके बाद के वैल्यूएशन क्या बोला as of now. Industry P चली फिफ्टी, ये हमें मिला थर्टी फोर के आसपास। अभी भी अच्छी क्वालिटी का स्टॉक अच्छे प्राइस पे मिल रहा है। ईपीएस की बात करें twenty, again this is good. और डिविडेंड यील्ड की बात करें जीरो पॉइंट फोर नाइन के आसपास। तो डिविडेंड देती है कंपनी, वन परसेंट बेसिक हमारा जो पैरामीटर होता है, बट डिविडेंड उतना नहीं देती है, बट कुछ ना कुछ देती है। नाउ फोकस करते हैं इसके चार्ट के ऊपर। प्रिंस का पाइप का चार्ट लगा हुआ है वन वीक का। चार्ट को हम समझना शुरू करें। अगर अभी तक आप प्राइवेट चैनल का पार्ट नहीं बने, डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे, इंपॉर्टेंट डिटेल्स मिल जाएंगे, एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। अदरवाइज एक्स्ट्रा लर्निंग के लिए आप ज्वाइन बटन भी कंसिडर कर सकते हैं, वो आपको चैनल पर मिल जाएगा। एग्जिट करने से पहले एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पे हमें वीकली में क्या समझ में आ रहा है, वीकली पे ज़रा इसके बुल रन तो देखिए ज़रा, ये है मार्च का टाइम और मार्च के बाद से इस मार्च तक इसमें ज-, ये देख सकते हैं किस तरह से एक तेज़ी आई एंड उसके बाद आप देख सकते हो कुल मिला के वीकली का टाइम है, यानी हर एक कैंडल हमें वन वीक रिप्रेजेंट करते हुए नजर आ रही है। एक चीज़ तो ये रही। अब रिसेंट की बात करें, इस वीक में हमने क्या देखा, मंडे ट्यूसडे अच्छा मार्केट था एंड इस आज के दिन अच्छा प्रेशर था, जितना तेज़ी से गए थे ऊपर उतने ही तेज़ी से नीचे आए हैं। एंड तो आप यहाँ देख पाएंगे आज की जो कैंडल इस वीक के ऑल दो कंप्लीट नहीं हुआ, लेकिन इस वीक के ऊपर से प्रेशर बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है। ये तो वीक ही है, अभी भी दो दिन बचे हुए हैं, वो एक चीज़ है। लेकिन यहाँ से जिस तरह से कंपनी है, जिस तरह से इसका प्राइस मोमेंटम दिखाई पड़ रहा है, कहीं भी वीकनेस अभी दिखाई नहीं पड़ रही है। अपने अगर ट्वेंटी वीक की बात करें, ट्वेंटी वीक ई एम ए से भी ऊपर अभी क्लोज, क्लोजिंग हुई है इसकी, इसलिए शेयर की बात करें अभी इसमें काफ़ी अच्छा अपमूव आना बचा हुआ है। इसके रेजिस्टेंस की बात करें, यहाँ पे तो हमें बहुत ज़्यादा दिखाई नहीं पड़ रहा है, वन डे में समझने की कोशिश करते हैं, बट यहाँ पे हमें क्या समझ में आ रहा है, ये शेयर जनरली वीकली के टाइम में कभी भी आता है, अपने ट्वेंटी ये ट्वेंटी से नीचे नहीं आता, जो आपको रेड लाइन दिखाई पड़ रही है उससे नीचे कभी भी नहीं आता, उसी की रिस्पेक्ट करता है, उसी से इसी से सपोर्ट लेके ऊपर निकल जाता है। इसको समझते हैं वनडे में। यहाँ आप देख सकते हैं वनडे में इसमें वापस अपमूव आना शुरू हुआ था इस लेवल के आसपास, जब हमने मिड कैप में करेक्शन देखा था दो एक, एक मंथ पहले, उस वक्त ये शेयर भी अच्छा करेक्ट हुआ था, सिक्स हंड्रेड के आसपास यानी फाइव नाइन्टी फाइव के आसपास तक आया था मार्केट। वहाँ से मिड कैप घूम गया तो वापस इसमें भी ये रिकवरी शुरू हो गई थी। उसके बाद आप यहाँ से देख सकते हो एक अच्छा रिकवरी आए, इस लेवल के आसपास तक गया। इसके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर रहा है ये लेवल, ये जिसे हम बोलेंगे सेवन फिफ्टी का लेवल। जैसे ही सेवन फिफ्टी ब्रेक होगा इसमें काफ़ी अच्छा अपमूव आने की पोटें-, पोटेंशियल भी है एंड इसमें जो एक्सपेक्टेशन भी बनी हुई है। करंट प्राइस पे क्या करें, तीन केस निकल के आते हैं, जिनके पास है जस्ट होल्ड इट, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अपने आप ये शेयर जैसे ही मार्केट थोड़ा सा ढील देगा ये आपको बड़ी तेज़ी से भागते हुए नजर आएगा। वहीं अगर तो लॉन्ग टर्म वालों के लिए, मीडियम टर्म के वाले के बा-, के लिए जिनके पास है उन्हें तो टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, एक अच्छी कंपनी में आपने इन्वेस्ट किया है। साथ ही में अगर बात करें फ्रेश बाइंग या फिर एवरेजिंग के लिए, देखिए दो दिन कल की बात करें ये थोड़ा ऊपर था एंड आज के दिन करेक्शन में थोड़ा सा नीचे आया, इसलिए यहाँ से कोई भी डिप अगर हमें मिल जाती है, रफली अगर बात करें सेवन हंड्रेड या फिर सिक्स नाइन्टी फाइव के आसपास कहीं भी मिल जाता है तो डेफिनेटली इन लेवल के आसपास भी हम इसमें एड ऑन कर सकते हैं। या फिर कोई भी डिप मिलता है, मार्केट वॉलेटाइल बनाए, इस वॉलेटाइल, इस वॉलेटिलिटी का हमें फ़ायदा ये लेना चाहिए, जो भी अच्छे शेयर हैं अगर उस दिन किसी भी डिप में मिल रहा है हमें एड ऑन की तरफ देखना चाहिए। इसलिए इसका सेवन फिफ्टी और सेवन फिफ्टी ब्रेक होते ही इसे जिस तरह से हमने इसके पास के छः महीने में रिटर्न देखे हैं, एक साल में देखे हैं, वापस हमें कुछ ऐसे ही दिखाई पड़ सकते हैं आने वाले छः महीने में, एक साल में। इसलिए शेयर इस वक्त अच्छे बाइंग जोन में सेवन फिफ्टी के ऊपर जाते ही ये इस तरह से नहीं चलेगा जिस तरह से अभी चल रहा है, क्योंकि अपने रेजिस्टेंस के आसपास, उसके बाद ये रेजिस्टेंस से ऊपर होगा और सीधा भागता जाएगा। इसलिए इस वक्त ये शेयर हमारे प्राइम फोकस पे होना चाहिए और डिप आती है तो इसमें ऐड ऑन करने की तरफ बिल-, बिल्कुल सोचना चाहिए। तो मैक्सिमम चीज़ें हमने इसमें कवर करने की कोशिश की। इसके बाद भी अगर आपकी कुछ क्वेरी रह गया आप हमें कमेंट के थ्रू बता सकते हैं। अदरवाइज एक्स्ट्रा लर्निंग के लिए आप ज्वाइन बटन भी कंसिडर कर सकते हैं अगर आपको यूजफुल लगता है तो। रेगुलर अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि इसी तरह के वीडियो हम डेली बेसिस पे लाते रहते हैं। एंड वीडियो ठीक लगता है तो लाइक कर सकते हैं। Thank you so much.